सब्सक्राइब कीजिए मिस्टर आ की यूटूब चैनल को और बेल आइकन को दबाईए हमारे लेटिस टेकनोलोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए मोटरोला ने अपना मोटो जी फाइब एस प्लस लॉंच कर दिया है जो की मिलना शुरू हो जाएगा 30 अगस्त से एमेजोन पर दोपहर 12 बजे से फोन की कीमत भी काफी कमाल की रखी गई है शायद आपको याद होगा मोटरोला का इससे पहला वाला मोडल था मोटो जी फाइब प्लस जिसकी कीमत थी 15,999 रूपे और इस वाले मोडल यानि की मोटो जी फाइब एस प्लस की कीमत भी रखी गई है 15,999 रूपे अगर मैं दोनों फोन के कमपेरिजन की बात करूँ तो कोई खास रिफरेंस है नहीं स्पेसिफिकेशन भी दोनों फोन का सेम ही है लगबग और जो बदलाब किये गए हैं वो मैं आपको बता देता हूँ कि क्या कुछ स्पेसिफिकेशन होने वाला है मोटो जी 5S प्लस का 5.5 इंच की Full HD डिस्पले है Metal Uni Body के साथ में साथी फ्रंट पर ही आपको fingerprint scanner मिल जाता है और मोटो जी 5 प्लस की तरह मोटो जी 5S प्लस में भी 2.0 का गिगार्ट ओक्ता कोर Qualcomm Snapdragon 625 का प्रोसेसर मिलता है साथी आपको 4GB की RAM मिलती है और 32GB का internal memory space मिलता है अब बात करते हैं इसके सबसे बड़े difference की जो की इनों ने change किया है इस model में वो है इसका camera 13MP के dual rear cameras दिये गए हैं जो की company कहती है professional SLR camera की तरह काम करेगा यानि की company अच्छी picture quality का promise कर रही है और वही 8MP का front facing camera दिया गया है जो की wide angle के साथ में होगा with dual LED flash के साथ मोटोला ने ये सबसे बड़ा changes किया है अपने camera को ले कर और 3000MH की battery दी गई है और company का claim है कि सिर्फ 15 minute में 6 गंटे का battery backup आपको मिल जाएगा यानि की fast charging support करता है तो दोस्तो ये था Motorola का Moto G S5 की तरफ से update प्राइस के वारे में पहले थोड़ा सा confusion था कि कहीं इस phone का price थोड़ा ज़ादा ना हो लेकिन Motorola ना price अच्छा रखा है यानि की अपने वही पुराने वाले price के range में इस phone को भी launch किया है 15,999 रुपेगा तो दोस्तो वस आज के लिए इतना ही मैं बहुत जल्दी आपके लिए surprise राने वाला हूँ मैं उमीद करता आपको वीडियो पसंद आया हुगा आया है तो जादा से लाइक करें शेयर करें और अगर ये चैनल आप पहली वार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्स्राइब करना ना बूलें मैं हर तरह की टेक रिलेटिड चानकारी आपके लिए लाता रहता हूँ मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाई